हेलो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं ये हमारा आठा चक्की का कंट्रोलर है और हम आज आपको बताएंगे कि ये कैसे वर्क करता है आपको अच्छी तरह से समझाएंगे इस वीडियो में चलिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब और सेर जरूर करें चलिए हम आपको बतात को पाल के ये किसे लिए इस एले के लिए और के लिए को मारा हम अपको इस कबर को साइड करके आपको बताते हैं अच्छी तरह से और यह ने को के 12 है यह हमारा 220 बोल्ट AC है और यह हमारा मोटर का सप्लाई है और यह हमारा जो डाना डालता है गेर मोटर का है और यह जो led वाला देखे हैं आप और सिंसर और यह मारा साइड में स्पीकर का है कि अग चलिए अब हम आपको अच्छी इसे समझाते हैं ये ट्रासफार्मर बारे टू 18 फोल्ट के लिए और यह हमारा हाई एंपिय ओभरलोड के लिए ये बनाय गया है और यह हमारा सौकित है इसमें सब कनेक्शन होंगे और यह दोनों वायर जो आप देख रहे हैं ट्रांसफार्मर का यह इसमें दोनों मेन वायर रहेगा और मेन बड़ी वाली मोटर के लिए है और एक दाने डालने वाली घेर मोटर का है और यह हमारा मोट के लिए है यह da causa का मुट के लिए दो यह एक है और यह हमारा sensor के लिए और यह मारा speaker का है और आपन सेंजर चलिए अब हम आपको बता लगा के दिखाते हैं ये sensor है इसका sensor में दो sensor लगा है और एक get के लिए switch के लिए wire है आपको दिखा रहे हैं ये देखे ये get के लिए दो wire आप अगर और उसका दर्वाजा खोलेंगे तो यह आटोमेटिक बंद हो जाएगा यह दर्वाजे पर लगेगा और हमारा यह हो गया और जो आप यह हमार सेंसर का तीन कनेक्शन है एक पाश्टी हो बाकी दो सेंसर के लिए यह हमारा दो सेंसर है है इसी सेंसर पर जब आप आन डालते हैं तो यह सेंस करके बताता है दो सेंसर लगा इसके बीच में आन आ जाएगा तो यह तरव सेंसर करके बता देगा अधा है यह मारा मेन 0ay 005 12 बोorden के लिए यह दिया है जो दानी के लिए गेर मोटर इसके लिए अर्लिय मारा रिले स्फिश की तरह काम करता है यह में मोटर रहता है उसको स्फिश के लिए यह काम करता है यह हमारा लिले मोटर को on off करने के लिए है, और यह हमारा पीछे का है, सब कनेक्शन इसी तरीके से इसमें हुआ है, और हम आपको दिखाना चाहते हैं इसी से हमारा गेर मोटर पर करता है यह टांजिस्टर से और यह हमारा टाइमेर के लिए मोटर का टाइमेर को रिजिस्ट करने के लिए चलिए हम आपको यह आपका मूट के लिए है और यह कि स्पीकर का जैक दो जो चुटा है और यह वैलूम के लिए प्रिसेट है और यह हमारा सेंसर तो आपको बता चुके हैं यह दोनों सेंसर है अब हम आपको भी इसको लाइट में लगा के कैसे वर्क करता है वो भी वीडियो में आपको दिखाएंगे कि यह कैसे वर्क करता है चलिए अब हम आपको आगे लेके चलते हैं इसको दिखाते हैं इसका वर्क कि यह कैसे काम करता है और यह हमारा चलिए अब हम इसमें कनेक्शन करते हैं यह हमारा में लीड है 220 बोल्ट हम इसमें देंगे जली हम ये हमारा फेस हो गया और हम एक NewTol का दूसरा Terminal को इसमें अच्छे से Tide करेंगे आ हमारा दूसरा भी हो गया अब हम मोटर की जगह पर मेरे पास 70W का बल्भ है आपको दिखा रहे हैंर ये 50W का बल्भ है मोटर की जगह पर हम इसको लगाएंगे चलिए हम इसको भी इसमें डालके अच्छे से टाइट कर लेते हैं एक हो गया न्यूटल और ये इसका फेस रहेगा ये रिले से स्विचिंग करेगा और हमारा दूसरा ये गेर मोटर है इसी से जो दाना जाएगा चेंबर में इसी से जाता है ये ही मोटर रनिंग करता है चलिए हम इसको भी अच्छी तरह से टाइट कर लिए हैं हमारा ये भी हो गया है अब हम इसमें इसका सेंसराइट करेंगे और स्पीकर लगाएंगे चलिए हम ये मेरे पास एक स्पीकर है इस बॉक्स को हम कनेक्ट करेंगे और आपको दिखाएंगे ये कैसे व है मैं लगा लिए लाए और हरो हमारा संसर लगाएंगे इसमें यह मारा संसर है दो संसर है कि अब यह दरवाजे का ezी उच के लिए दो कनेक्षन है आपको आगे वीडियो में बताएं अभी sistCl सेंसर को भी लगा लिए हैं और इसमें जो है आप देख रहे हैं अब हम इसमें 220 बॉल्ट का सप्लाई देंगे और यह हमारा आप देख रहे हैं यह वैलूम है यह आवाज जिसमें आप ज्यादा हाई लो कर सकते हैं आराम से देखिए हम आज को बढ़ा रहे हैं देखिए अवाज तेज हो गया है इसमें सिश्टम दिया है अब आज अपने इस आप से अरजिस्ट्म कर सकते हैं यह हमारा हो गया है अब हम आपको दिखाते हैं यह कैसे वर और कर रहे है यह दरवाज का सीवें जैसे हम लगाते हैं प्रूंत हमारा मोटर स्टार्ट हो गया, देखिए दोनों, मोटर भी स्टार्ट हो गया और बल्ब भी गुलो करने लगा, ऐसे वर्ग करता है, देखिए दोस्त, इसी तरह से वर्ग करता है हमारा कंट्रोलर, ये दर्वाजे का सीचे, जैसे दर्वाजे बंद करते हैं हमारा चक्की आटोमेटिक जब यह पूरा सेटप हो जाएगा तो यह अच्छी तरह से आपकी च्छी तरह से वर्क करेगा यह हमारे चनल को शेयर और सब्सक्राइब करें